दोस्तों, T20 वर्ल्ड कप 2024 के सुपर एट में आस्ट्रेलिया को कुचलने के लिए भारतिय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने फाइनल प्लेंग 11 का एलान कर दिया है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आस्ट्रेलिया के खिलाफ कप्तान रोहित शर्मा ने भारतिय टीम की प्लेंग 11 में बड़ा बदलाव करते हुए किन-किन ग्यारह धुरंधर खिलाडियों को प्लेंग 11 का हिस्सा बनाया है। आखिरकार, आस्ट्रेलिया के खिलाफ भारतिय टीम की क्या रहने वाली है। फाइनल प्लेंग 11, भारत और आस्ट्रेलिया का यह रोमांचक महा मुकाबला कब और कितने बजे से खेला जाएगा तमाम सारी जानकारी आपको इस वीडियो में हम देने वाले हैं। इसलिए आप सभी वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले आप सभी को क्या लगता है। रविंद्र जडेजा और ग्लेन मैक्सवेल में कौन सबसे खतरनाक औल राउंडर खिलाडी हैं। हमें अपनी कीमती राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों भारत और आस्ट्रेलिया का यह मुकाबला बहुत ही ज्यादा रोमान्चक और दिल्चस्प होने वाला है। क्योंकि दोस्तों भारतीय टीम आस्ट्रेलिया के खिलाफ अप कप्तान रोहित शर्मा ग्यारह युवा खिलाडियों के साथ बिलकुल तैयार हो गए हैं। वह समय अब आ गया है कि आस्ट्रेलिया को हरा कर इस टूर्नामेंट से बाहर कर दिया जाए। और फाइनल में मिली हार का बदला पूरा हो, रोहित शर्मा आस्ट्रेलिया के खिला आपको बता दें, भारत और आस्ट्रेलिया का यह रोमान्चक महा मुकाबला 24 जून को रात 8 बजे से खेला जाएगा। इस मुकाबले का लाइव प्रसारण आप टेलिविजन पर डीडी स्पोर्ट्स के चैनल पर देख पाएंगे, जबकि ऑनलाइन स्ट्रीमिंग हाट आपको बता दे, भारत और आस्ट्रेलिया, यह दोनों ही टीम में अभी तक T20 World Cup के टूर्नामेंट में पांच बार आमने सामने हो चुकी हैं, जिसमें भारतिय टीम ने तीन मुकाबले में जीत दर्ज की, जबकि ऑस्ट्रेलिया की टीम सिर्फ दो मैच जीत पाई हैं, यह आकड़े तो लगभग दोनों ही टीमों के ठीक ठाक है, लेकिन इस टूर्नामेंट में भारतिय टीम आस्ट्रेलिया को 100% हराएगी, भारतिय टीम अगर आस्ट्रेलिया को हराने में काम्याब हो जाती है, तो उनके लिए सेमी फाइनल का रास्ता बिलकुल भी आसान हो जाए भारतिय टीम आस्ट्रेलिया के खिलाफ नई प्लेइंग 11, नई रननीती और नई उमन के साथ मैदान पर उतरने जा रही है, तो आईए दोस्तों अब आपका बिना ज्यादा वक्त गनवाए आपको बताते हैं कि कप्तान रोहित शर्मा आस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाल बदलाव किया है कि नहीं तमाम सारी जानकारी आपको इस वीडियो में विस्तार से समझाते हैं, तो दोस्तों सबसे पहले हम भारतिय टीम की ओपनिंग जोडी की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कप्तान रोहित शर्मा ने ओपनिंग जोडी में बढ़ा बदलाव क जी हां दोस्तों कप्तान रोहित शर्मा ने यशस्वी जायस्वाल के साथ पारी का आगास करने का फैसला लिया है, जैसा कि अभी तक आप सभी ने देखा कि रहित शर्मा के साथ विराट कोहली ओपनिंग की जिम्मेदारी संभालते थे लेकिन कोहली अपने बल्ले से कुछ खास प्रदर्शन ओपनिंग के दोरान दिखा नहीं पाए, इसके बाद अब रोहित शर्मा यशस्वी जायस्वाल के साथ पारी की शुरुआत करेंगे, जैस्वाल एक युवा ओपन बल्ले बाज है, इनके पास अटेकिंग एबिलिटी और अनुभव की कोई कमी नहीं है, पावपले में ये ताबर तो रन बरसा न जानते हैं, जबकि रोहित शर्मा भी टी 20 फॉमेट के सबसे खतरनाक खिलारी माने जाते हैं, लेकिन वर्ड कप के इस टूर्नामेंट में अभी तक अटेकिंग पारी रोहित के बल्ले से नहीं, दिखी है, जितने भी रन रोहित न बल्ले बाजी करके रन बनाने में मदद करते हैं तो डेफिनेटली, आस्ट्रेलिया को हराने में टीम इंडिया काम्याब हो जाएगी, जबकि इसके बाद दोस्तों नमबर तीन पर कप्तान रोहित शर्मा ने विराट कोहली को बल्ले बाजी के लिए प्लेइंग 11 में शामि तक किन कोहली का बल्ला खामोश रहा है। तक फिलारी सूर्य कुमार यादव को प्लेइंग 11 का हिस्सा बनाया गया है। सूर्य आती 20 फॉर्मेट में 4 शतक लगा चुके हैं। उनकी capability बहुत ही strong है, middle order में आकर ये किसी भी टीम को बर्बाद करने में माहिर है। सूर्य अगर एक बार सेट होते हैं तो मैदान के चारों तरफ सिर्फ छक के चौकों में ही डील करते हैं। जबकि इसके बाद दोस्तों नमबर 5 पर विकेट कीपर बल्लेबाज की तौर पर रिशब पंथ को प्लेइंग 11 में शामिल किया गया है। जबकि इसके बाद दोस्तों साथवे नमबर पर वर राउंड खिलारी रवींद जडेजा को प्लेइंग 11 में शामिल किया गया है। जडेजा गेंडबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी भी करते हैं हालाकि अमेरिका की पिछ पर अभी स्पिन गेंडबाजी भारती और टीम की तरफ से ज़्यादा देखने को नहीं मिली है। लेकिन अब जो भी मुकाबले हैं वह वेस्ट इंडीज में होंगे तो स्पिनर गेंडबाजों का बोल बाला रहेगा। जबकि इसके बाद दोस्तों आठवे नंबर पर और राउंड खिलारी अक्षर पटेल को मौका मिला है अक्षर पटेल भी जडेजा की तरह एक बहतरीन और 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 राउंड खिलारी है स्पिन गेंडबाजी बहुत ही बढ़िया करते हैं और बल्ले से रन भी बना देते हैं जबकि दोस्तों तेज गेंडबाजी यूनिक की बात करें तो भारतिय टीम की तरफ से मुहम्मद सिराज जस्प्रीट बुमराह और अर्षदीप सिंग संभा लेंगे ये तीनों ही गेंडबाज इस समय काफी शांदार ले में चल रहे हैं जस्प्रीट बुमराह अकेले ही जार ओवक के स्पैल में किसी भी टीम को तहस नहस कर सकते हैं तो वहीं पर मुहम्मद सिराज और अर्षदीप सिंग के पास भी रफतार और अनुभव की कोई कमी नहीं है ये दोनों फिलाड़ी भी काफी बढ़िया पफॉमेंस दे रहे हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अग खिलाड़ियों को मौका देना चाहिए था अपने कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा